यहां पर दोखो यह लिब्राफ इसकुला है यह कॉलम नुबर वन दिखाई दे रहा है ए बी दिखाई दे रहा है सी डी तो अगर मालो कि इसमें से हमें एक कॉलम हटाना हो तो कैसे हटेगा शॉट कर तीजिए उसे तो control के साथ क्या press करोगे minus क्या press करोगे minus जैसे press करोगे तो देखो ये column हट गया यहाँ पर 2 दिख रहा है पहले 1 दिख रहा था दिख रहा था ना फिर मैं इसको undo कर लेता हूँ control z से देखो फिर से मैं दिखाता हूँ जैसे माल लो इस पर click रखा है ठीक है और यहाँ से control minus कर रहा हूँ c देखना c है 3 लिखा हुआ यहाँ यहाँ से control minus किया तो 3 वाला गयब हो गया तो यह shortcut key है जिसके तुरू आप किसी भी column को हटा सकते है ठीक है यहाँ देखो फिर से मैं अटा रहा हूँ यह अटा दिया फिर इसको select करोगे एक cell पर ही नहीं है यह cell है तुम्हारा और अगर पूरा select कर लेते हैं तो यह column हो जाते हैं तो control minus करोगे तो पूरा column गयब हो जाएगा फिर इसको selection में ले लो जिस भी column को selection में लोगे वो गयब होता जाएगा हटता जाएगा ठीक है समझ में आ रही है यह बार तो delete करने के लिए control minus समझ में आ रहा है कोई दिक्कत